हेलो स्टूडेंट्स, आज हम सीखेंगे Python कैसे इंस्टॉल करते हैं एंड Jupyter Notebook. तो चलिए ब्राउज़र पे चलते हैं और Python इंस्टॉल करते हैं। Python की ऑफिशियल साइट है python dot O R G, जिसके थ्रू हम अपना Python इंस्टॉल करेंगे। ओके, सो यहाँ पे हमारे पास Python का लेटेस्ट वर्जन हमें मिल जाएगा। अभी हमारे पास ये सारे के सारे टैब्स मिल रहे हैं। यहाँ पे हम डाउनलोड्स पे जाएंगे और यहाँ पे मुझे सारे रिलीज़ जितने भी वर्जन आज तक आए हुए हैं Python के वो सारे शो होंगे। और जो भी आप Python इंस्टॉल करोगे अपने डेस्कटॉप पे, इस बात का ध्यान रखना है आपके पास Windows 10 या उससे ऊपर की विंडो होनी चाहिए। Windows 10 से कम में आपका जो Python का लेटेस्ट वर्जन है वो नहीं चल पाएगा। तो हम यहाँ पे हमारा लेटेस्ट वर्जन है 3.11.4, इसको इंस्टॉल करेंगे। ओके, सो मैंने यहाँ पे क्लिक किया है एंड then ये डाउनलोड स्टार्ट हो गया है, डाउनलोड डन भी हो गया है। तो हम यहाँ पे चलते हैं अपने फोल्डर में और इस सेटअप को इंस्टॉल करते हैं। सिंपली डबल क्लिक करना है और जो सेटअप है वो ओपन हो जाएगा। ओके, सो हमारे पास ये इंटरफेस ओपन हुआ है। इस इंटरफेस में आपको करना क्या है, ये जो आपके पास चेक बॉक्स है, ये दोनों चेक बॉक्स आपको चेक करने हैं। ये जो आपका चेक बॉक्स है add Python dot E X E, इसके थ्रू क्या होगा, आपका जो Python है उसका पाथ सेट होगा आपके सिस्टम में। एंड then आपको सिंपली इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करना है, दैट्स इट। थोड़ा वेट करते हैं और यहाँ पे हमारा जो Python है वो इंस्टॉल होना स्टार्ट हो गया है। जो मेरा Python है वो सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। सिंपली अब आपको क्लोज करना है एंड दैट्स इट। हमने यहाँ पे Python को इंस्टॉल कर लिया है। अब इंस्टॉल होने के बाद हमें कैसे पता चलेगा कि Python सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया हमारे सिस्टम पे या नहीं? उसके लिए आपको क्या करना है, कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करना है एंड देन यहाँ पे आके आपको टाइप करना है Python. जैसे आप Python टाइप करोगे देन एंटर हिट करना है और उसके बाद मुझे यहाँ Python का वर्जन मिल जाएगा। तो मुझे वर्जन मिला है 3.11.4। दैट मीन्स मेरे जो सिस्टम में है वो ये वर्जन का Python इंस्टॉल्ड है। अब नेक्स्ट हम क्या करेंगे, यहाँ पे Jupyter इंस्टॉल करेंगे। सक्सेसफुली हमने यहाँ पे Python इंस्टॉल करके देख लिया है।
तो सक्सेसफुली हमारा Python इंस्टॉल हो चुका है। अब यहाँ पे हम इंस्टॉल करते हैं अपना Jupyter Notebook. और Jupyter Notebook के लिए हमें किसी भी ब्राउज़र पे नहीं जाना, उसे हम सीधा कमांड प्रॉम्प्ट से इंस्टॉल करेंगे। तो चलते हैं अपने कमांड प्रॉम्प्ट पे। मैंने यहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट ओपन किया। यहाँ पे हमें एक कमांड लिखनी है और वो कमांड है pip install Jupyter notebook. यहाँ पे जो मैंने pip लिखा है इसकी हेल्प से हम कोई भी एक्सटर्नल लाइब्रेरी जो Python की है वो इंस्टॉल कर सकते हैं और Jupyter Notebook भी इंस्टॉल कर सकते हैं। pip हमारा पैकेज मैनेजर है। कमांड लिखने के बाद मैंने एंटर हिट किया है सिंपली और यहाँ पे ये इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो चुका है। थोड़ा सा वेट करते हैं। मेरा Jupyter Notebook सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। अब इसे ओपन करते हैं। ओपन करने के लिए हमें क्या करना है, कमांड प्रॉम्प्ट पे ही Jupyter Notebook लिखना है। Jupyter Notebook लिखने के बाद आपको एंटर हिट करना है और ये आपका जो Jupyter Notebook है ओपन होगा आपके ब्राउज़र पे। तो यहाँ पे सक्सेसफुली ब्राउज़र पे ओपन हो चुका है मेरा Jupyter Notebook. Let's see. Okay, तो ये इंटरफेस मुझे यहाँ पे मिला है। इस इंटरफेस में मुझे कुछ टैब्स मिले हैं एंड यहाँ पे कुछ फोल्डर्स हैं जो मेरे पीसी में अवेलेबल थे एंड देन कुछ फाइल्स भी हैं। ये फाइल्स मैंने ऑलरेडी पहले बनाई हुई हैं इसलिए अवेलेबल हैं। आपके पीसी में ये फाइल्स विजिबल नहीं होंगी, सिर्फ ये फोल्डर विजिबल होंगे जो आपने पहले से बनाए हुए हैं। ओके, देन नेक्स्ट क्लास में हम सीखेंगे Jupyter में फाइल कैसे बनाते हैं और Python का अपना फर्स्ट प्रोग्राम। आई होप आप सबको Python installation क्लियर हुआ होगा। आप लोग अपना Python installation कंप्लीट करके रखना। नेक्स्ट क्लास में हम यहाँ पे अपनी प्रोग्रामिंग करेंगे।